हाई फ्रेंट्स वेलकम टुटा डेस्क देवा इंगलिस अस्बकन क्लास फ्रेंट्स टूड़े आप इसको अच्छी तरह से समझ गया तो यह फिर आपके लिए सरदर्द नहीं रहेगा ठीक है फ्रेंट्स तो आज हम इसी पे विचार करेंगे कोशन वोरशे शंपर और डेअन आ यह फ्रेंट्स छोडस् Chief अच्छी आउड़े गर्ल्ब फ्रेंट्स मैं बहुतकर नहीं कितला कुछ शाब्दों को लेकर जो यह संबनता है को सिंटिर्स बनता है उसको हम क्लाउज कहते कि का की क्लाउज दो ग्रूप ऑफ स्ग्रूप आफ वर्ट्स जिसमें एक सब्जेक्ट और एक वर्ब होना चाहिए ओका फ्रेंट्स जैसे एक संटेंस लेता हूं मैं कि आई ड्रिंक मिल्क एवरी डे मैं रोज दूद पीता हूं तो इसमें एक सब्जेक्ट है आई और एक वर्म है ध्रिंक तो दोनों से में आ गए यह हो गया क्लाउज यह जो पूरा संटेंस हो गया एक में इस सब्जेक्ट के लावे जो भी आता है उसको हम प्रेडिकेट बोलते हैं जैसे खेए एक सब्जेक्थ हो गया इसको छोड़ दो तो उसको लगा yapt Plyistics ठोट एक एफस आभी एक राउस होते कितने परकारके हैं तो दो doc Cup होता है इख होता है इंडिपेंटन स Meredith है dependent independent का मतलब तो आपको पता होगा कि जो बिल्कुल फ्री हो आजाद हो जो किसी पर निर्भर न हो उसको हम independent कहता है यानि कि वैसे sentence जो किसी पर depend नहीं होता है और dependent क्लाउज किसको बोलता है कि जिसमें sentence तो नजर आता है उसमें भी subject और वर्व होता है लेकिन वह अधूरा होता है इन कंप्लीट होता है इसमें इसका कोई कंप्लीट मीनिंग नहीं निकलता अधूरा सा लगता है उसको हम कहते हैं डिपेंटेंट क्लाउज ओके फ्रेंट्स जैसे इन डिपेंटेंट्स में यूँ में गू तुम जा सकते हो यह संतेंस पूरा हो गया और कुछ कहने की इसमें जरूरत नहीं होती है और कोई वर्ट्स जोडने की इसमें जरूरत नहीं है इसको complete करने के लिए यह अपने आप में पूरा है यू में गो तुम जा सकते हो ओके फ्रेंट्स अभी dependent है dependent में where where you want यह मैंने एक sentence लिखा ठीक है wherever you want wherever you want का मतलब होता है तुम जहां भी चाहो dependent है यह तुम जहां भी चाहो इसमें भी एक सब्जेक्ट है और एक वर्व है ठीक है यू सब्जेक्ट हुआ इसने वर्व हुआ तो इसका मतलब होता है कि wherever you want जहां भी तुम चाहते हो यह चाहो तो इसका पूरार्थ नहीं निकलता है कि क्या क्या चाहते हैं कहां चाहते हैं कि जहां भी तुम चाहते हो ठीक है फ्रेंट्स इसका कोई पूरा अर्थ नहीं निकल रहा है तो यह हो गया dependent clause इस तरह के जितने भी sentence आपको देखने को मिले पढ़ने को मिले जिससे कोई complete आर्थ नहीं निकलता हो कुछ अधूरा सा लगता है उसमें तो वह डिपेंडेंट्स क्लाउज कहलाता है वह के फ्रेंट्स अभी देखिए अगर हम इंडिपेंडेंट्स के बारे में और कुछ बात करते हैं तो साब पता चलता है कि इसके पास पूरा meaningful words होता है इस sentence के पूरे complete meaning निकलते हैं ओके और dependent clause में incomplete sentences होता है जिसका अधूरा meaning निकलता है अगर हम इन दोनों sentences को मिला देते हैं you दो हुैररर यूद तुम जा सकते हो जहां भी तुम चाते हो यह जह भी तुम जाना चाते हो जा सकते हो यह सब पूरा मिला कर भी एक complete sentence हो गया यानि कि wherever you want में हमने यह प्लस कर दिया जोड दिया यस को साथ में ले लिए तो यह sentence हो बूरा हो गया एक dependent clause लेकर और एक independent clause लेकर एक पूरा sentence बन गया अगर इस तरह का sentence exam में दिया हो तो इसमें सागर पूछ दे कि इसमें dependent clause कौन सा sentence है और independent clause कौन सा sentence है तो आपको साफ पता चल जाएगा कि you may go अगर यहां तक हम कि इसको हटा कर देखते हैं you may go तुम जा सकते हो यह पूरा पूरा अर्थ लेकर निकलता है कि you may go तुम जा सकते हो तो यह independent clause हो गया और यहां पर इसको हटा देते हैं wherever you want, जा भी तुम चाहते हो, यह पूरा आर्थ नहीं निकल रहागी, कहां चाहते हो, क्या चाहते हो, तो यह हो गया dependent clause, ठीक है friends, तो इस तरीके से एक्जाम में पूछ देते हैं, यह पूछ सकते हैं, एक sentence देकर बोल सकते हैं कि, which part of the sentence is the dependent clause, and which part of the sentence is independent clause, okay friends, तो यह हमारा हो या clause, clause के kinds, यानि प्रकार, independent clause, और dependent clause, ओके friends, आप इसके बाद हम सिखेंगे, कि dependent clause और independent clause के कितने प्रकार होते हैं, मैं सबसे पहले आपको यह बता दूँ, कि independent clause के कोई प्रकार नहीं होते हैं, क्योंकि यह अपने आप में एक complete sentence बनाता है, इसका sentence होता है, complete meaning लिए होता है इसके लिए इसके कोई प्रकार नहीं होता है, अगर प्रकार होते हैं, कायंट होता है, तो dependent clause के होते हैं, वो होते हैं, noun clause, adjective clause, and adverb clause, who can birth, the poor, friends, अभि हम dependent clause के kinds, तो प्रकार पर नजर ढालेंगे, कि dependent clouds dependent clouds कितने प्रकार कोते हैं आभी हम उन पर नज़र डालेंगे ओकर फ्रेंट्स यह मैंने पूरा चार्ट बना कर रखा है इसको मैं अच्छी तरह से आपको समझाता हूँ और आपको अच्छी तरह से समझते जाना है एक बार अगर आप समझ गए तो फिर कभी भी आपको confusion नहीं होगा क्लाउज नाउन क्लाउज एडवर्ब क्लाउज और एडजेक्टिब क्लाउज को पहचानने में ओके फ्रेंट्स ध्यान से आप देखना dependent क्लाउज के तीन प्रकार होते हैं पहला होता है नाउन क्लाउज दुसरा होता है एडजेक्टिब क्लाउज और तिसरा होता है एडवर्ब क्लाउज अभी नाउन क्या होता है नाउन के बारे में आपको पता ही होगा नाउन इस नेम आप परसल प्लेस और ठिंग कोई भी वह सी चीज जिसको हम की शूचा-श हम दिखाइं देता है वो सारे करे संदे कर लग princip क्लाओं कि पहले हम कैसे पहजाने फिरंट्स माने आपर पर कुछ की वर्ड लिखे हुए है इन कीवर्ड का मतलब क्या मने ऐसा क्यों लिखा यह समझता ज़रूरी है अगर यह कि इन कीवर्ट को आपने याद रख लिया कि एड्जेक्टिब क्लाउज में कौन से कीवर्ट से हैं जैसे वीच हूँ, हूज, दैट, हूम, आफ्टर आफ्टर उसके बाद नाउन क्लाउज में क्या है अगर आपको इसने याद रख लिया अगर इसको आपने याद रख लिया एक बार तो एक्जाम्स में सवाल आते हैं कि pick up the noun clause, adjective clause and adverb clause या fill up the sentences with adverb clause, noun clause और adjective clause इस तरह के सवाल आते हैं एक्जाम्स में तो अगर आप इन keywords को याद रखेंगे तो आपको pick up या fill up करने में कोई भी problem नहीं होगा, आप बिल्कुल easily कर सकेंगे, बस एक बार समझ लो अच्छी तरह से अभी हम noun clause की बात करते हैं कि जिस sentence में भी यह सारे शब्दा है, what, how, that, who, why, तो हो जाएंगे noun clause, okay friends, और जिन sentence में, which, who, whose, that, whom, यह सारे words आए, तो वो हो जाएंगे adjective clause, अभी आप बोलेंगे कि यह जो who है और that है, इसमें भी है, और इसमें भी है, तो हम कैसे clear कर पाएंगे कि यह adjective है और यह noun है, तो friends, इसके लिए मैंने यहाँ पर लिखा है, कि यह जो सारे हैं, यह अगर after verb, यानि कि क्रिया के बाद आता है, यह words, यह words अगर क्रिया के बाद आता है, य okay, और यह noun के बाद अगर आता है, तो यह होगा adjective clause, मैं अभी आपको sentence के द्वारा समझाओंगा, आप बिल्कुल ही clear हो जाओगे, फिर उसके बाद adverb clause तो अलग यह बिल्कुल, यह words जहां से भी आएंगे, वहां से वो adverb clause हो जाएगा, okay friends, अभी ज्यादा माथा पेची करन who drink wine, मैं उन लोगों को पसंद नहीं करता, जो शराब पीते हैं, अब इसमें who आया है, यह दोखो, who, who किसमे किसमे है, noun clause में भी है, और यह adjective clause में भी है, who, लेकिन अगर after verb, यानि कि किर्या के बाद अगर who आ रहा है, तो noun clause होगा, अगर noun के बाद अगर यह आ रहा है, what's, who आ रहा है, तो adjective clause होगा, यहाँ पर हम देखेंगे कि यह किसके बाद आ रहा है, who किसके बाद आ रहा है, people के बाद, तो people क्या हुआ, क्रिया हुआ कि noun हुआ, यह noun हुआ, people नहीं लोग, क्रिया में तो कोई भी काम मतलब कर रहे हैं, या जैसे eat, खाना, पीना, सोना, उठना, यह सब क्रिया होती है, लेकिन इसमें people है, people is the noun, तो noun के बाद यह आया है, who, तो after noun, अगर after noun, यह noun के बाद अगर आए यह, तो यह adjective हो गया, तो यह हो गया, friends, यह adjective clause हो गया, okay friends, तो यहां से आप सिधा लिख देने का इधर तक, this is the adjective clause, okay, अभी दूसरा sentence, he fears that he will fail, उसे डर है, यानि कि वो डरता है, कि वो फेल हो जायेगा, अभी इसमें that आया है, that, that इसमें भी है, और इसमें भी है, लेकिन that किसके बाद आ रहा है, fears के बाद, fear क्या है, friends, fear verb है, अगर आपको अच्छी तरह से verb noun के पहचान होगी, तो इसको पहचानने में कोई भी problem नहीं होगा, okay, friends, verb मतलब kriya, eat, go, sleep, play, sing, swim, यह सब जितनी भी करने का बोद होता है, वो kriya होता है, तो verb आप अच्छी तरह से जानते होंगे, मुझे पता है, तो यह verb है, he fears that he will fail, that fear के बाद आ रहा है, यानि verb के बाद आ रहा है, तो after verb जब आए, तो यह होगया noun clause, तो यह होगया, friends, noun clause, okay, noun clause, noun clause, okay, noun clause, तिसरा sentence, the dog that barks doesn't bite, वो कुता जो भूगता है, वो काटता नहीं है, okay, friends, इसका phrase में आगर लिखेंगे, तो अलग तरिके साथा है, ता बार्किंग डॉग सेल्दम बाइट, बट मैंने sentence बनाए कि the dog that barks, जो कुता भूगता है, वो काटता नहीं है, वो क वो के फ्रेंट, तो इसमें देट आया है, फिर से, तो देट किसके बाद आ रहा है ये, dog के बाद, तो dog क्या हुआ, noun हुआ, या वर्व हुआ, क्या हुआ हुआ है, noun है, गुता है, मतलब noun है, okay, friends, तो noun के बाद भाद आ रहा है, या आफटर noun, तो यह होगया adjective, तो यहां से देट से लेके यहां तक पूरा संटेंज हो गया वह एड्जेक्टिव क्लाउज में आ गया ओक्या फ्रट्स अभी नेक्स्ट है आई डू इट विकाउज आई लाइक मैं इसे करता हूं क्योंकि मुझे अच्छा लगता है अभी विकाउज है यसमें विकाउज आ विकाउज एयर यहां से कहाई आया यह बिकाउज से शुरू किजिए और यहां तक बोलेंगे इसको हम दिस आ अट वरब क्लाउज वकाउज उसके बाद है he lost the book which I had given him मैंने जो उसे किताब दी थी वो उसे खोदिया okay friends he lost the book which इसमें which आया है तो which कहा है यहां है okay friends adjective clause में है which इसमें है नहीं है तो यह क्या हो गया adjective clause this is the adjective clause okay friends he lost the book which I had given him okay friends यह हो गया adjective clause I become very happy when I see you जब मैं तुम्हें देखता हूँ तो मुझे बहुत खुशी होती है या मैं बहुत खुश होता हूँ I become very happy I become very happy यह हो गया प्रेजेंट इसमें का संटेंस when I see you जब मैं तुम्हें देखता हूँ इसमें क्या आ रहा है कौन सा वर्ट्स आ रहा है वेन आ रहा है वेन तो वेन वेन किसमें है एड़वर्ब में है वेन में ज़्यादा तर क्या होता है ऐसे वर्ट्स आते हैं जो समय को निशीत करता है समय को समय दिन तारिक को निशीत करता है उसके बारे में पूछता है या बताता है या कंजक्शन हो सकते हैं यानि कंजक्शन जो दो संटेंसेंस को आपस में जोड़ता है जो शब्स जैसे इफ हो गया विखाउज और फोल गया इंड ओ गया देर फोर हो गया सो गया यह सब ओ गया ठीक है इसमें मैंने वह सब सारे कंजक्शन नहीं लिखे हुए है दिएरफर विए आगा जितने सारे कंजक्शन होता है वह सब आड़वर क्लाउज में आएंगे इसमें आ गया वे वेन है एड़वर्ब क्लाउज में तो यह हो गया एड़वर्ब क्लाउज अभी लास्ट संट्रेंज है अगर वो कठीन परिशनम करता है तो पास हो जाएगा मतलब इसमें इफ आ रहा है इसमें भी कंजेक्शन है और यहां पर भी कंजेक्शन है इसमें कंजेक्शन है इसमें एड़वर्ब में है तो यह हो गया एड़वर्ब सिंपल है तो देखा फ्रेंट्स कितना आसान है यह लोग खामोखा डराते रहते हैं स्टुजेंट्स को कि क्लाउज बोलके कि कि घरा मरस है क्लाउज जभर समझ लो एकँशन संया आएक पांच नवर का दासन मरगा टीचर में ढरते रहते कि कि शन कुभर कश है क्लोज याद आठा है हैं कियो यह सिर्द्स很好 अभी आता है नहीं मतलब दराक रखते हैं सबको कि क्लाउज क्लाउज क्या एक क्लाउज कुछ नहीं क्लाउज यह एक क्लाउज कितना इजी है पहचानना वह क्या फ्रेंट्स बस आपको यह कीवर्ट्स याद रखना है जिसे आपको पता चल सके कि एड्जेक्टिब तो वीडियो देखते वक्त लाइक जरूर किया किजिए और कमेंट जरूर किया किजिए फ्रेंट्स आप लोग ना तो लाइक करते हो ना कमेंट करते हो एक मिनट दो मिनट वीडियो देखते हो और बाहर निकल जाते हो ओके फ्रेंट्स हाँ फ्रेंट्स एक बात और अगर शुरू से इंगली सिखने के लिए आप हमारे चानल पर जाए आप हमारे चानल के प्ले लिस्ट पर क्लिक किजिए प्ले लिस्ट ओपन होने के बाद वहाँ पर लिखावा आएगा स्टेप वन, स्टेप टू, स्टेप त्री हर स्टेप में लगभग 25 वीडियोज है तो आपको स्टेप वन से शुरू करना है